किसी को याद है कि हमने Padma Puran में क्या पढ़ा था हमने?
हाँ प्रभु जी,
हाँ बताइए।
ये अनादिकाल से है, इसका कोई राइटर नहीं है।
हाँ हाँ।
हंड्रेड क्रो क्रोर्स श्लोकास है इसमें। सो उसके बाद वेदव्यास ने इसको एटीन पार्ट्स किया है पुराणम को, फोर लाख श्लोकास किया है।
हम्म हम्म हम्म,
और इसमें one not eight Upanishads, four Vedas, वो पढ़ने वालों से भी ये पुराण पढ़ने वाले बहुत उन्नत है।
हाँ हाँ।
और वेदम वेद में जो बोला गया है वही ये पुराण पुराण में पढ़ाया गया है।
हम्म हम्म
और जो भी अम, कम नॉलेज वाले अगर वेदों को पकड़ने से वो कांपते हैं वेद, क्योंकि वो ठीक तरह उसको समझ पाएगा कि नहीं। ओके, ये Padma Puran पुराणों में हार्ट जैसा है।
हम्म
ओनली वैष्णवास एक ग्रंथ को पढ़ते हैं। इसमें फाइव चैप्टर्स है। एक सृष्टिखंड, भूमिखंड, सुरखंड, पातालखंड, उत्तरखंड।
हम्म,
और आपने सृष्टिखंड में स्टार्ट किया है, उसमें भीष्म और पुलस्त्य ऋषि के बीच में जो संवाद है वो बता रहे हैं।
जी,
हरे कृष्णा।
बहुत बहुत धन्यवाद माता जी, आपने पूरा समराइज कर दिया। उसके बाद Padma Puran में जो है बहुत सारे कथाओं का वर्णन है, जैसे कि सृष्टि का उपक्रम की कथा है, फिर ब्रह्मा जी के आयु का वर्णन है, ब्रह्मा जी की आयु कितनी है उसका वर्णन है, और उसी प्रसंग में ब्रह्मा जी ने किस प्रकार सृष्टि की है उसका वर्णन है, और फिर आ, उनके जो पुत्र हैं उन उत्पत्ति का वर्णन है, और बहुत सारी कथाएँ हैं जि, जिसका उदाहरण हमको श्रीमद् भागवतम में भी मिलता है, जैसे कि लक्ष्मी जी का प्रादुर्भाव कैसे हुआ, अमृत की प्राप्ति और सती का देह त्याग, तो ये सारी कथा उसमें दी गई है। उसमें से मैंने आज के लिए जो चुना है वो हम पढ़ने वाले हैं तुलसी का महत्व। आपने कभी पढ़ा है तुलसी के महत्व के बारे में? किसी ने पढ़ा है क्या?
ज्यादा नहीं पढ़े हैं प्रभु जी अ, मतलब कहीं कहीं जो लिखा हुआ एक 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 दो श्लोक पढ़े हैं बस वही जानते हैं।
बहुत बढ़िया। तो आज की क्लास बहुत अच्छी होने वाली है। और तुलसी का महत्व आपको सुनने के बाद ना आपको तुलसी से विशेष प्रेम हो जाएगा। तो हम शुरू करते हैं। तो इसी कथा क्रम में Padma Puran में सृष्टि खंड में ही रुद्राक्ष की महिमा है और आंवले का फल की महिमा है, और उसी क्रम में ये कार्तिकेय और शंकर जी के बीच बीच संवाद हो रहा है। तो मैंने सृष्टि क्रम में जो जो पार्ट श्रीमद् भागवतम में दिए गए हैं उन हिस्सों को मैंने क्रॉस कर दिया मैंने, क्योंकि हम उसको श्रीमद् भागवतम में कवर करेंगे हम। हम्म? तुलसी का महत्व मैंने चुना है आज की कथा के लिए, तो ध्यान से सुनिए। तो जो अ, शंकर जी के बेटे हैं ना स्कंद, वो महादेव से पूछते हैं कि मुझे कहते हैं कि ऐसा कौन सा वृक्ष है जिसका पत्ता और फूल भी इस संसार में लोगों को मोक्ष दे सकता है। हाँ, तो महादेव कहते हैं कि सभी पत्तों में और सभी पेड़ों में तुलसी से बढ़कर कोई नहीं। तुलसी का एक और नाम जानते हैं क्या है? तुलसी का क्या क्या नाम पता है आप, आप लोग को?
वृंदा।
वृंदा नाम, और क्या नाम है?
विश्वजननी, विश्वपूजिता, वृंदादेवी, नंदिनी, तुलसी, कृष्ण जीवनी, पुष्पसारा, बस इतना ही मुझे याद है।
हम्म और हम्म हम्म हम्म, बहुत बढ़िया माता जी।
टोटल वन थाउजेंड एट है, उसमें आठ मुझे याद है।
उनका एक नाम जो है वैष्णवी भी है, क्योंकि वो भगवान विष्णु को आ, बहुत बहुत ही प्रिय है। हम्म? और तुलसी के पत्ते और पुष्प, तो तुलसी के पत्ते और पुष्प में कहते हैं कि सारे धर्म उसमें प्रतिष्ठित हैं। तुलसी का पुष्प आपने कभी देखा? कभी
नहीं।
नहीं देखा कभी आपने? तुलसी के, हाँ हाँ, एक व्हाइट रंग का पुष्प आता है तुलसी में,
जो मंजरी होता है उसको बोल रहे हैं क्या प्रभु जी? जी जी कभी कभी।
हाँ, कभी कभी रहता है प्रभु जी।
हम्म, है ना, उसे खुशबू रहती है। कहते हैं कि तुलसी का जो पत्ता है ना, हम्म, कहते हैं कि जिस भगवान विष्णु को तीन लोग बहुत प्रिय हैं। महादेव जी कह रहे हैं, शंकर जी कह रहे हैं कि भगवान विष्णु को तीन चीजें बहुत प्रिय हैं। वो क्या क्या चीजें हैं? लक्ष्मी, मैं और तुलसी। कितनी बड़ी बात बताई है ना।
जी।
शंकर जी खुद कह रहे हैं शंकर जी अपने बेटे से कह रहे हैं कि हे मेरे पुत्र, भगवान विष्णु को तीन चीजें बहुत प्रिय हैं, एक तो लक्ष्मी, एक मैं और तुलसी बहुत प्रिय हैं। कहते हैं इन तीन के सिवा चौथा मुझे पता नहीं। शंकर जी को नहीं पता, आप लोग पता है क्या? है?
नहीं।
शंकर जी कह रहे हैं कि भगवान विष्णु को तीन चीजें बहुत प्रिय हैं और चौथा मुझे नहीं पता बेटा। हम्म? ऐसा कहते हैं। कहते हैं कि तुलसी भगवान को इतना प्रिय है कि आप दूसरे फूल, पत्ता, चंदन चढ़ाएं या ना चढ़ाएं, तुलसी चढ़ाने से ही भगवान संतुष्ट हो जाते हैं। हम्म? इसलिए हमें तुलसी हमें जरूर भगवान को चढ़ाना चाहिए। कहते हैं कि तुलसी, तुलसी दल से हमें प्रतिदिन, अ, जो पूजा करते हैं, जो भगवान को अर्पण करते हैं, उससे सभी प्रकार के दान, होम, यज्ञ, व्रत आदि करने का पुण्य फल मिलता है। कितनी बड़ी बात है। तुलसी दल से अगर पूजा करते हैं हम तो सब फल मिलता है। और ये शंकर जी बता रहे हैं कि जैसे गंगा जी, हम्म, मुक्ति प्रदान करने वाली हैं, उसी प्रकार तुलसी जो है सबसे बड़ा कल्याण करती है। कहते हैं कि मंजरी वाली जो तुलसी होती है ना, मंजरी युक्त तुलसी के पत्ते, मन, देखा मंजरी, कभी कभी तुलसी मंजरी निकलते हैं ना, उस मंजरी और पत्ता उसको तोड़ करके अगर आपने भगवान, अ, विष्णु पर चढ़ाया आपने, ठीक है, तो शंकर जी कह रहे हैं उससे कितना फल होता है बेटा मैं गिनती नहीं कर सकता। आप लोग गिनती कर पाएंगे क्या? शंकर जी बोलेगा नहीं मैं नहीं कर सकता गिनती, कितना पुण्य होता है।
जी।
जो मन है ना मंजरी, तुलसी का पत्ता और मंजरी तोड़ के अगर भगवान के चरणों में चढ़ाते हैं तो शंकर जी कह रहे हैं कि बेटा इतना पुण्य होता है कि मैं बता नहीं सकता, मैं, मुझे पता नहीं कितना पुण्य होता है, मैं गिनती नहीं कर सकता। कहते हैं कि जहां पर तुलसी का वन है, समझ लीजिए कि वहां पर भगवान विष्णु, ब्रह्मा, लक्ष्मी और सभी देवता वहां विराजमान रहते हैं। तो ये कथा सुनने के बाद तो लगता है आपके सबके घर में तुलसी के पौधे खाए लग जाएंगे हर जगह पे, बाकी सब फूल बाहर, है ना। और कहते हैं कि इसलिए हमें चाहिए कि हम अपने घर के आसपास ना तुल-, ढेर सारे तुलसी को रोप दे, मतलब, हम्म? और अगर आपको किसी प्रकार का मंत्र जप ध्यान करना है तो तुलसी के पास बैठकर करने से उसकी सिद्धि बहुत जल्दी होती है। समझे आपने? तुलसी के पास बैठकर जप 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 मंत्र का आदि का जप करने से जो उसका फल होता है ना, वो अनुगत हो जाता है। मतलब कि वो तुरंत फल देता है। और जहाँ तुलसी लगा है, जिस घर में तुलसी लगा है, वहाँ पे आप समझ लीजिए कि कुछ भी बुरी आत्माएँ नहीं भटकती है। हम्म? आपको पता है कि बहुत सारे हमारे जीवन जो रोग है ना, रोग है, वो गलत विचार करने से होते हैं। आपको पता था आपको? आपने कोई काम गलत नहीं किया, केवल गलत विचार मन में रखा, विचार, वो गलत मन में विचार रखने से बहुत सारे रोग होते हैं। साइंटिफिक ऐसा देखा गया है कि हम जिस प्रकार के विचार रखते हैं उस प्रकार के हमारे शरीर में ना हार्मोन्स और न्यूरोट्रांसमीटर सब रिलीज होते हैं। इसलिए हमारे विचार का हमारे शरीर पर बहुत प्रभाव पड़ता है। और यहाँ पर वही लिखा गया है Padma Puran के सृष्टि खंड में कि बहुत सारे विचार से तुलसी का, बहुत से गंदे विचार से, पाप करने से बीमार होते, होते हैं। लेकिन अगर कोई व्यक्ति तुलसी के वृक्ष के समीप बैठता है, वहाँ जप करता है, तो उसके मन में ना अच्छे विचार आने लगते हैं। और जो कोई भगवान विष्णु की पूजा के लिए पृथ्वी पर तुलसी का बगीचा लगाता है, उसको कहते हैं कि बहुत सारे दक्षिणाओं से युक्त सौ यज्ञों का अनुष्ठान करने का पुण्य फल मिलता है। समझे आपने? अगर आपने तुलसी का पेड़ लगाया कहीं पर ना, तो आपको लगेगा बड़ा आश्चर्य लगेगा सुनकर के ना। मतलब कोई ऐसा कहे कि हमको इतना छोटा सोना का पीस दे दो, इसके बदले मुझे इतना सारा पैसा चाहिए, वाजिब है ना। एक छोटा डायमंड का टुकड़ा भी जो है वो कितना पचास साठ हजार रुपये हो जाएगा। इतना छोटा सोने का टुकड़ा बहुत हजार का हो जाता है ना आज के डेट में। पचास साठ हजार, एक दो लाख का तो ऐसे हो जाएगा, इतना छोटा सोने का टुकड़ा मतलब है ना। एक अंगूठी लोग पहनते हैं, दो, दो लाख की अंगूठी हो जाती है। तो ये ऐसा मतलब वैल्यू है, एक किसी काम का वैल्यू ऐसी होती है। जैसे कोई कोई ऑफिस में काम करता है, सभी लोग ऑफिस में आठ घंटे काम करते हैं, लेकिन कुछ लोग काम ऐसा है कि उनको भी आठ दस घंटे वही सेम काम करने के तीन चार करोड़ रुपए मिलते हैं। और वहाँ ऐसे भी लोग हैं जो तीन चार घंटे, आठ घंटे, दस घंटे काम करते हैं, लेकिन पूरे दिन का हजार बारह सौ रुपये मिलता है। तो इस प्रकार के वैल्यूएशन है अलग अलग चीजों की, तो इसमें हमें आश्चर्य नहीं करनी चाहिए।
तो कह रहे हैं कि अगर हम तुलसी का पौधा का बगीचा लगाते हैं तो हमको बहुत सारे यज्ञों का फल मिलता है। और तुलसी हमें कब खानी चाहिए पता है आपको? किसी को पता है तुलसी कब खानी चाहिए हमको? पता है किसी को?
प्रभु जी हर हर समय खानी चाहिए जब भी भोग भोग लगाएँगे तो बिना तुलसी के तो भोग लगा नहीं सकते हैं।
हाँ, तुलसी को ना ऐसे तोड़ कर नहीं खानी चाहिए। तुलसी को अगर खाना है तो भगवान को चढ़े हुए तुलसी को ही प्रसाद के रूप में ग्रहण किया जाता है। और जो ऐसा करता है ना उसको सायुज्य मुक्ति मिलती है।
प्रभु जी तो मंजरी जो चढ़ाएँगे उसका क्या करेंगे? कभी कभी तो मंजरी रहता है तो भगवान को चढ़ाते हैं हम लोग तो।
बताएँगे सारे प्रश्न को देंगे हम धीरे करके, आप प्रश्न रखे रहिए,
पता नहीं।
आप प्रश्न पूछ लीजिएगा ताकि मैं ध्यान में बता दूँ आपको। हाँ, अभी फ्लो रोकना नहीं चाहता। हम्म?
ठीक है प्रभु जी।
फिर कहते हैं कि तुलसी को जो चढ़ाते हैं उसको अपने सर पे लगाने से हमें स्वर्ग लोकों की प्राप्ति होती है। और कलयुग में तुलसी का पूजा करना, उसको धारण करना, धारण करना जैसे हम गले में पहनते हैं, है ना, तो हमें हर प्रकार के अशुभ, जो कलयुग के अशुभ है, उससे हमको मोक्ष दिलाती है तुलसी। है। और जो व्यक्ति तुलसी के पूजन आदि का दूसरे को उपदेश देता है और स्वयं भी आचरण करता है, दूसरे को बताता भी है, स्वयं करता भी है, वो लक्ष्मीपति के परम धाम को प्राप्त होता है। तो आप समझ गए होंगे आज मैंने ये क्यों लिया बताने के लिए आपको मैंने,
जी प्रभु जी गोलोक धाम जाने के लिए।
है ना, तो टिकट कटाना है हमको भी ना।
जी जी
करना
तो जो खुद आचरण करता है और दूसरे को बताता है उसका भगवान के धाम जाने का टिकट मतलब कंफर्म हो जाता है। हम्म, ठीक है, कहते हैं,
जी।
जो सुनता है उसका,
बोलिए,
जो सुनता है उनका क्या होता है प्रभु जी?
उनका होता माता जी ना, उनका होता है। हम्म,
जो सुना रहा है जो सुनता है।
हम्म, अभी सुनिए, पूरा ध्यान सुनिए। अभी कहते हैं कि जो वस्तु भगवान प्रिय, भगवान विष्णु को प्रिय होती है, हम्म, तो शंकर जी कहते हैं
हाँ।
वह मुझे बहुत प्रिय होती है। हम्म, इसलिए हर एक जैसे श्राद्ध हो गया, यज्ञ हो गया आदि हर एक कार्य में तुलसी का प्रयोग किया जाता है। और जिसने तुलसी की सेवा की है उसने गुरु, ब्राह्मण, देवता, तीर्थ सबका उसने सेवन किया है, ऐसा हमको समझना चाहिए। इसीलिए शंकर जी अपने अपने पुत्र कहते हैं कि हे पुत्र, तुम तुलसी का सेवन करो।
और कहते हैं जो व्यक्ति शिखा में तुलसी को स्थापित करके प्राणों को त्यागता है वह हर प्रकार के पाप से मुक्त हो जाता है। शिखा मतलब सर पे ना, यहाँ पे तुलसी धारण करके शरीर त्यागता है वो हर प्रकार के पापों से मुक्त हो जाता है।
जी।
हम्म? राजसूय आदि यज्ञ और तरह तरह के व्रत संयम द्वारा जिस जिस गति को धीर पुरुष प्राप्त करते हैं उस गति को तुलसी की सेवा करने से सहज ही मिल जाती है। और तुलसी के एक पत्र से भगवान की अगर पूजा की जाए तो मनुष्य को वैष्णवत्व को प्राप्त हो जाता है, मतलब भगवान उसको वैष्णव मान लेते हैं, है ना। और कहते हैं कि इसके लिए बहुत ज्यादा शास्त्र विस्तार करने की आवश्यकता नहीं है। हुँ? जिसने तुलसी के तुलसी सखा और कोमल पत्तियों से भगवान की पूजा की है वो कभी वो कभी माता का दूध नहीं पीता, समझे कि नहीं? इसका मतलब क्या है?
बिल्कुल।
हाँ, कहते हैं शंकर जी बोल रहे हैं, देखिए कैसा सेंटेंस लिखा हुआ है। कह रहे हैं कि जो व्यक्ति तुलसी की सखा से और कोमल पत्तियों से भगवान की पूजा करता है वो माता का दूध कभी नहीं पीता। इसका मतलब क्या है? <laughs>
उसका अगला जन्म नहीं होगा प्रभु जी।
जन्म मृत्यु से ये से छुट्टी।
हाँ, बहुत सही, बहुत सही, करेक्ट करेक्ट।
जन्म मृत्यु जरा व्याधि से मुक्ति मिल जाएगी।
जन्म होगा दूध पिएगा नहीं, जन्म नहीं होगा दूध कहाँ से पिएगा, है ना।
हाँ।
बहुत सही पक्का आपने। तो उसका पुनर्जन्म नहीं होता, उसका वो माता का दूध नहीं पीता, पुनर्जन्म होता नहीं। और कोमल तुलसी के दलों के द्वारा अगर कोई व्यक्ति प्रतिदिन भगवान की पूजा करे, प्रतिदिन मतलब जब तक जीवित है तब तक पूरा करते रहे, तो अपने कहते हैं कि अपनी सैकड़ों और हजारों पीढ़ियों को पवित्र कर देता है वो। कितनी बड़ी बात लिखी बताइए। इसलिए हमें ना हर दिन भगवान की पूजा, तुलसी जल हम दल भगवान को हर दिन चढ़ाना चाहिए हमको। और हर दिन चढ़ाने के लिए हमारे घर में तुलसी अधिक मात्रा में होनी चाहिए, है ना। तो अगर कोई चढ़ाता है तो शंकर जी क्या कह रहे देखिए, जो प्रतिदिन तुलसी के दलों को भगवान की पूजा करता है वो अपनी सैकड़ों और हजारों पीढ़ियों को पवित्र कर सकता है। तो कहते हैं कि हे हे स्कंद बेटा, मैंने तुम्हें तुलसी के कुछ प्रधान प्रधान गुण बताए हैं। संपूर्ण गुण बताने में बहुत समय लग सकता है, समझा। शंकर जी भी कितना गुण बता नहीं पा रहे हैं, बताइए कितना गुण है तुलसी जी में, हैं?
जी।
ये उपाख्यान जो है वो पुण्य राशि का संचय करने वाला है। और जो व्यक्ति इसका प्रतिदिन श्रवण करता है, माता जी का प्रश्न था ना, श्रवण करता है, वो पूर्व जन्म में किए हुए पाप और जन्म मृत्यु के चक्कर से छूट जाता है। और कहते हैं जो व्यक्ति इसका रोज पाठ करता है उसको कभी रोग नहीं सताते और अज्ञान उसके निकट नहीं आती और उस व्यक्ति की सदा विजय होती है। हम्म? तो फिर बताइए ब्राह्मण ने क्या कहा, बताइए। जब इतनी कथा सुनने के बाद ब्राह्मण ने क्या कहा फिर बताइए। एक कथा चल रही है ना, तो शंकर जी ने क्या कहा कि बेटा कितना बताऊं तुमको पुण्य, मतलब बहुत समय लगेगा, है ना। इतना जान लो कि जो व्यक्ति तुलसी के दल से पूजा करता है नित्य, वो अपने सैकड़ों और हजारों पीढ़ियों को तर जाता है, उसके कई जन्म पाप नष्ट हो जाते हैं, उसको रोग नहीं सताते, उसकी सदा विजय होती है, है ना। इतना बताया उन्होंने। तो ब्राह्मणों ने क्या कहा, कहते हैं कि आपके मुख से तुलसी का पत्र और पुष्प का महात्म सुनकर बहुत अच्छा लगा हमको, अब हमको उसके बारे में और बताइए। <laughs> कहते हैं और बताइए हमको। हम्म? तो कहते हैं कि, और आगे बताते हैं, कहते हैं कि तुलसी जी का नामोच्चारण करने पर असुरों का दर्द दमन करने वाले भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं। तुलसी का नाम उच्चारण करने से क्या होता है, भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं, मनुष्य के पाप नष्ट हो जाते हैं और अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है, जिसके दर्शन मात्र से करोड़ों गोदान का फल होता है। सोचिए, तुलसी का दर्शन करने मात्र से क्या होता है, करोड़ों गोदान का फल मिलता है।
करो।
यानी हमें कभी भी घर से बाहर निकले, कहीं जाएं, तो तुलसी को जरूर प्रणाम करके जाया कीजिए अभी से, है ना। घर से बाहर निकले तो तुलसी का दर्शन करके बाहर जाइए, घर में आइए तो फिर तुलसी का दर्शन कीजिए, ऐसा नियम बनाइए। और कहते हैं कि तुलसी का पूजन और वंदन लोग क्यों ना करें। कलयुग के समय में मनुष्य धन, वे मनुष्य धन्य हैं जिनके घर में शालिग्राम शिला का पूजन संपन्न करने के लिए प्रतिदिन तुलसी का वृक्ष भूतल पर लहराता रहता है। कहते हैं वो मनुष्य बहुत धन्य है जिसने भगवान की पूजा के लिए तुलसी के दलों को अपने घर में लगा कर रखा है, बहुत धन्य है।
हम्म? हमने देखा ऐसे लोगों को, एक जिन्होंने पूरे जीवन भर ना तुलसी के बहुत पौधे लगाए, तुलसी की बहुत सेवा की, उनकी मृत्यु ना बहुत ही आश्चर्यमय और भक्ति में मृत्यु हुई उनकी मतलब। ऐसा हमारा देखा हुआ है। हम्म? कहते हैं जो कलयुग में भगवान केशव की पूजा के लिए पृथ्वी में तुलसी कुछ लगाते हैं, उन पर यदि यमराज अपने किंकरों सहित रुष्ट हो जाएँ तो भी उनका कुछ कर नहीं सकते वो। बताइए।
जी।
यमराज भी उनका कुछ बिगाड़ नहीं सकते। तो इसलिए आप एक तुलसी का पौधा लगा दीजिए और फिर यमराज अपने यमदूतों सहित अगर आप पे किसी कारण से गुस्सा हो भी जाए तो कुछ कर नहीं पाएँगे आपका। है? इतना मतलब महात्मा बताया बताया तुलसी के पर खाली तुलसी के पौधे पे इतना बताया रहे हैं। और सुनिए ध्यान से, बहुत चीज़ें बताई गई हैं। आप ऐसा मत सोचिए कि ना सब एक ही चीज़ है। अगर सब कुछ एक ही होता ना तो एक लाइन में कह देता ना, एक ही चीज़ नहीं है, सब याद रखिए सब कुछ। हम्म? कहते हैं कि जब तुलसी के पत्तों को तोड़ने से पहले क्या कहना चाहिए, वो लिख लीजिए आप। जब तुलसी के पत्ते तोड़ने हो, ऐसे जा करके आम के पत्ते की तरह पत्ते नहीं तोड़े जाते, तुलसी के पत्ते तोड़े नहीं जाते हैं। तुलसी के पत्ते तोड़ने से पहले एक मंत्र बताया उन्होंने, वो मंत्र कहा जाता है। हम्म मंत्र है, तुलसया अमृत जन्मासी सदा त्वं केशव प्रिय। केशव अर्थ चिनोमि त्वाम वरदा भव शोभने। त्वद अंग संभवे नृत्यम पूजयामि यथा हरिम। तथा कुरु पवित्रांगी कलौ मल विनाशिनी। इसका अर्थ है, आप आप हिंदी में कह सकते हैं, कहते हैं तुलसी, तुम अमृत से उत्पन्न हो और तुम अमृत से उत्पन्न हो और केशव को सदा ही प्रिय हो। कल्याणी, मैं भगवान की पूजा के लिए तुम्हारे पत्तों को चुनता हूँ। तुम मेरे लिए वरदानी बनो। तुम्हारे श्री अंगों से उत्पन्न होने वाले पत्रों और मंजरियों द्वारा मैं सदा ही जिस प्रकार श्री हरि का पूजन कर सकूँ, वैसा उपाय करूँ। पवित्रांगी तुलसी, तुम कली मल का नाश करने वाली हो। मतलब इस प्रकार से हमको प्रार्थना करके पूजन करना चाहिए। यानी कि संक्षेप में अगर हम बताएँ तो तुलसी के पास कहना चाहिए कि हे तुलसी, आप भगवान केशव को बहुत प्रिय हो और उन्हीं की सेवा के लिए मैं आपका चयन करने आया हूँ। कृपा करके मुझे कृपा कीजिए और करके उन पत्तों का चयन करना चाहिए, ऐसा कह के पूजा करनी चाहिए।
कहते हैं कि बड़े बड़े देवता भी तुलसी का गायन नहीं कर सकते। मुनि, सिद्ध, गंधर्व, पताल के निवासी, साक्षात नागराज, शेष और संपूर्ण देवता भी तुलसी के पूरे प्रभाव को नहीं जानते। कौन जानता है फिर? कौन जानता है? तुलसी के संपूर्ण महिमा कौन जानता है? प्रश्न होगा ना, जब कोई भी नहीं जानता, कौन जानता है फिर?
कौन जानते हैं?
तुलसी महारानी।
केवल भगवान विष्णु जानते हैं, बस। भगवान विष्णु के अलावा तुलसी के संपूर्ण महिमा कोई भी नहीं जानता है। जिस प्रकार क्षीर समुद्र के मंथन के जब आरंभ हुआ था, उस समय श्री विष्णु के आनंदांश से तुम्हारा प्रादुर्भाव हुआ था। समुद्र मंथन के समय भगवान विष्णु के आनंद के अंश से किससे हुआ था? आनंद के अंश से तुलसी का प्रादुर्भाव हुआ था। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। हमने कभी सुना नहीं, कभी हमने। और पूर्व काल में श्री हरि ने तुलसी जी को अपने मस्तक पर धारण किया। देवी उस समय श्री विष्णु के शरीर का संपर्क पाकर तुम परम पवित्र हो गई थी। तुलसी, मैं तुम्हें प्रणाम करता हूँ। तुम्हारे श्री अंग से उत्पन्न पत्रों द्वारा जिस प्रकार हरि की पूजा कर सकूँ, ऐसी कृपा करो, जिससे मैं निर्विघ्नता पूर्वक परम गति को प्राप्त हूँ। साक्षात श्री कृष्ण ने तुम्हें गोमती तट पर लगाया और बढ़ाया था। वृंदावन में विचरते समय उन्होंने संपूर्ण जगत और गोपियों के हित के लिए तुलसी का सेवन किया। प्रिया, जगत प्रिया तुलसी पूर्व काल में वशिष्ठ जी के कथनानुसार श्री रामचंद्र ने जी ने भी राक्षसों का वध करने के उद्देश्य से सरयू तट, सरयू जो नदी है उसके तट पर तुम्हें लगाया था। तुलसी देवी, मैं तुम्हें प्रणाम करता हूँ। श्री रामचंद्र जी से वियोग हो जाने पर अशोक वाटिका में रहते हुए जनक किशोरी सीता ने तुम्हारा ही ध्यान किया था, जिससे उन्हें पुनः अपने प्रीतम का समागम प्राप्त हुआ था। समझ रहे तुलसी जी क्या करती थी? वहाँ पर अशोक वाटिका में बैठ करके सीता जी तुलसी का ध्यान करती थी। तुलसी का ध्यान करने के वजह से ही कह रहे हैं कि भगवान को विजय प्राप्त हुई।
और कहते हैं कि हिमालय पर्वत पर भगवान शंकर की प्राप्ति के लिए पार्वती ने तुम्हें लगाया और अपने अभिष्ट सिद्धि के लिए तुम्हारा सेवन किया था। मतलब पता नहीं किस किस ने किया था। देखिए, भगवान कृष्ण ने तुलसी को लगाया, भगवान राम जी ने लगाया, यहाँ तक कि जो सीता जी ने उन्होंने भी तुलसी का ध्यान किया था। और कहते हैं भगवान शंकर की प्राप्ति करने के लिए पार्वती जी ने भी तुलसी का वृक्ष लगा करके उसकी पूजा की थी, तब जाके भगवान शंकर उनको प्राप्त हुए पति रूप में। तो कहते हैं कि सभी लोग अपनी अपनी अभिष्ट सिद्धि के लिए, अभिष्ट सिद्धि के लिए तुम्हारा ही सेवन करते हैं। तो हमें भी अगर कुछ फल की प्राप्ति चाहते हैं, भगवान की भक्ति चाहते हैं, हम लोग क्या प्रार्थना करते हैं? वृंदाय तुलसी देवै प्रिया वै केशवस्य च विष्णु भक्ति प्रदे देवी सत्यव्रतै नमो नमः। तो हमारे जो भी अभिष्ट है उसकी सिद्धि अगर चाहिए, हमें तुलसी के सेवन करने चाहिए। कहते हैं कि संपूर्ण देवांगनाओं और किंकरों ने भी दुस्वप्न नाश करने के लिए नंदन वन में तुम्हारा सेवन किया था। तो जो किंकर थे, देवताओं की पत्नियां थी, उन सभी को जो बुरे सपने आते थे उसको निवारण करने के लिए तुलसी की सेवा की थी। और धर्म अरण्य गया में साक्षात पितरों ने तुलसी का सेवन किया था। दंडकारण्य में भगवान श्री रामचंद्र जी ने अपने हित साधने की इच्छा से परम पवित्र तुलसी का वृक्ष लगाया था और लक्ष्मण और सीता ने भी भक्ति के साथ उसे पोसा था। जिस प्रकार शास्त्रों में गंगा जी को त्रिभुवन व्यापिनी कहा जाता है, उसी प्रकार तुलसी देवी को भी संपूर्ण चराचर जगत में दृष्टिगोचर होती है। यानी तुलसी जी यहाँ पर भी हैं और स्वर्ग लोक में भी हैं, हर जगह है तुलसी जी हैं। तुलसी के ग्रहण करने से मनुष्य पातकों से मुक्त हो जाता है। तुलसी का सेवन करने से ब्रह्म हत्या तक के पाप जो होते हैं दूर हो जाते हैं। तुलसी के पत्ते से टपकता हुआ जल अपने सिर पर धारण करता है, उसे गंगा स्नान और दस गोदान का फल प्राप्त होता है। तुलसी को इसे पानी भिगो करके ना, अगर कोई छींटते सर पे ना, उतना छींटने से ही क्या हो जाता है, हमें बहुत सारे गंगा स्नान का फल मिलता है। तो रोज तो हम गंगा स्नान कर नहीं सकते, तो क्या कर सकते हैं, तुलसी का पत्ता लीजिए, उसको पानी डुबो लीजिए और सर पे ऐसे छींट लीजिए। उतना करने से क्या होगा, गंगा स्नान करने का फल मिलेगा हमको। कितना सरल उपाय है।
और कहते हैं कि द्वादशी की रात्रि में जागरण करके जो तुलसी स्तोत्र का पाठ करता है, वह भगवान श्री विष्णु उसके बत्तीस अपराध क्षमा करते हैं। <laughs> कितना? गिनती करके बताया है, बत्तीस। बत्तीस अपराध क्षमा करते हैं। बाल अवस्था, कुमार अवस्था, जवानी और बुढ़ापे में जितने पाप किए हैं, वे सब तुलसी स्त्रोत के पाठ से नष्ट हो जाते हैं। तुलसी के स्त्रोत से संतुष्ट होकर भगवान सुख और अभ्युदय प्रदान करते हैं। जिस घर में तुलसी का स्त्रोत स्त्रोत लिखा हुआ विद्यमान रहता है, उसका कभी अशुभ नहीं होता। तो घर में कुछ लोग ना, तुलसी के जो जो स्रोत स्त्रोत है ना, जो हम पढ़ रहे हैं हम लोग, ये कुछ तो लिख करके अपने घर में लगाते हैं कुछ लोग, है ना? तो अगर आपके घर में कोई अशुभ है तो लिख के लगा दीजिए, आपका जीवन शुभ में हो जाएगा। हुँ? कभी अमंगल नहीं होगा, उसके लिए सदा सुकाल रहता है। मतलब आपके घर क्या रहेगा, कोई बुरा समय नहीं होगा, हर समय आपके लिए शुभ समय रहेगा आपके लिए। और घर में जो है धन धान भरा रहता है। तुलसी स्तोत्र का पाठ करने वाले मनुष्य के हृदय में भगवान विष्णु के प्रति अविचल भक्ति होती है है ना? आ, कहते हैं ना कि तुलसी देखी जुराए प्राणा माधव तो सनि जानी। तुलसी जो है वो माधव को प्रिय है, ये जान करके उनको देखने पर खुशी मिलती है है ना? तो कहते हैं कि मनुष्य के हृदय में भगवान श्री विष्णु के प्रति अचल भक्ति हो जाती है। कितनी बड़ी बात है। और उसका वैष्णव से कभी वियोग नहीं होता। इतना ही नहीं, उसकी बुद्धि कभी अधर्म प्रवृत्त नहीं होती। ये सबसे बड़ी बात है। जो तुलसी के सेवन करता है, उसके स्तोत्र का पाठ करता है, उसके धर्म में कभी भी प्रवृत्ति नहीं होती। कितनी मतलब आ, सही बात कही गई ना, है ना, है ना? और बताइए कैसा लगा पढ़ के, तुलसी का पढ़ के, महत्व पढ़ के? सबको याद रहा क्या क्या पढ़ा हमने? नोट किया किसी ने?
बहुत बढ़िया है प्रभु जी।
ये वैष्णव से वियोग नहीं होता और बुद्धि क्या बताया आपने प्रभु जी?
क्या माता जी?
आपने क्या बताया कि वैष्णवों से वियोग नहीं होता जो तुलसी का पाठ करता है और उनकी बुद्धि दूषित नहीं होती।
हाँ हाँ, उनकी जो बुद्धि ना कभी दूषित नहीं होती, उसका कभी अधर्म में बुद्धि अधर्म प्रवृत्त नहीं होता कभी भी, है ना?
तो जैसे तुलसी का धारण करना, तुलसी का पाठ करना बहुत ही मतलब इम्पोर्टेंट चीज है, हम हमको जरूर करना चाहिए हमको। और बताइए क्या क्या ध्यान रहा आपको?
तुलसी का जल छींटना चाहिए।
और?
तुलसी के भगवान को रोज तुलसी दल से भोग लगाना चाहिए,
हाँ और?
तुलसी के पास बैठ के मंत्र और जप करने से अधिक फल
है ना।
हाँ हाँ।
प्राप्त होता है।
तो टेंपल में करते हैं वैसे ना।
ये
तुलसी तुलसी के वृक्ष लगाने चाहिए।
और बताइए। हम्म हम्म।
जहाँ पे लगे होते हैं वहां पे भूत प्रेत आत्माएं नहीं रहती हैं, घर में मंगल रहता है।
हम्म, हाँ हाँ।
मृत्यु के समय जो है शिखा में तुलसी बांधने बांधने से उसको मुक्ति मिल जाती है।
हाँ बहुत बढ़िया। और?
Sorry?
तुलसी जी को भगवान की सेवा में लगाने से पहले मंत्र उच्चारण करना चाहिए।
Very busy यार.
हाँ, वो कौन सा मंत्र है बताइए?
वो अ, कि मैं आपको Keshav के सेवा में लगाना चाहती हूँ, आप मुझ पर कृपा करें, ऐसा मंत्र है।
Mm-hmm. Yeah, yeah, sure. Go, go ahead. Go
मुझे रिकॉर्डिंग में फिर से वो लिखना है। तुलसी अमृत करके कुछ।
हाँ, मतलब मेन क्या है, हमको बोलना चाहिए कि
ये तुलसी महारानी आप केशव की प्रिय हैं
हाँ हाँ।
उसकी सेवा के लिए
और मुझे केशव की सेवा के लिए मैं आपके पत्र का, का चयन करना चाहता हूँ,
आपको
हाँ हाँ।
है ना।
हाँ हाँ।
इसकी आज्ञा दीजिए, ये बोल के फिर।
हो गया।
कल्याणकारी है।
हम्म हम्म, और बताइए।
बीमारियों से बचा जा सकता है तुलसी का पौधा लगाने से।
तुलसी जी को जल से ऐसे छींट लेने से गंगा जल, गंगा स्नान का ये मिलता है।
हम्म हम्म,
Approach server. Mm-hmm.
बहुत बढ़िया, मुझे अच्छा लगा आपने बहुत सारी चीज याद कर ली। तुलसी जी का बताया ना, तुलसी जी के पत्तों को ऐसे छींटना चाहिए अपने सर पे, है ना।
आपने अभी बोला था कि अ, घर के इस पे लिखने से अमंगल नहीं होता, क्या लिखना है तुलसी जी का?
You ask him to disable the case by Japo na.
तुलसी जी का जो स्त्रोत है ना, जो हम लोग पढ़ रहे हैं हम लोग ना, तो तुलसी का स्त्रोत आती है, संस्कृत में है सब चीजें ना, हम लोग उसको हिंदी में सुन रहे हैं, पढ़ रहे हैं। तो उसको जो लोग घर में लिख के लगाते हैं ना, घर पे लगा लेते हैं लिख करके, उनके घर में हमेशा अच्छा कालरी रहता है।
हम्म,
देखिए ये सब चीजें कैसा है, हमको मानना चाहिए और समय आने पर उसका हमें फल मिलेगा। जैसे मुझे बहुत खांसी है मुझे, है ना, मैं डॉक्टर दिखाने गया, डॉक्टर मुझे कुछ उपाय बताया, मुझे उसने कुछ दवा दी मुझे, तो ऐसा नहीं कि दवा दे दिया उसने, दवा मैंने खरीद ली और खांसी ठीक हो गया, ऐसा तो है नहीं।
Either
जो नियम बताए हैं उसने मुझे, उस नियम का मुझे पालन करना पड़ेगा, दवा का सेवन करना पड़ेगा और सही समय पे उसका मुझे असर दिखेगा मुझे, है ना।
जी।
तो ऐसा हमको समझना चाहिए। चलिए, और आपको बताता हूँ आपको मैं।
Mm-hmm. Mm-hmm.
कहते हैं कि एक बार ब्राह्मण ने धर्मराज जी से पूछा, धर्मराज कौन? कौन धर्मराज है?
यमराज।
धर्मराज है युधिष्ठिर।
हम्म Dharmraj जी कहते हैं पत्तों की जितनी जातियाँ हैं, पत्तों की जितनी जातियाँ हैं, उन सब में तुलसी भगवान को अधिक प्रिय है।
Please try one today and you.
पुष्कर आदि जितने तीर्थ हैं, गंगा आदि जितनी नदियाँ हैं, वासुदेव आदि जो देवता हैं, वे सभी तुलसी दल में निवास करते हैं। बताइए। हम्म? अतः तुलसी सर्वदा और सब समय भगवान विष्णु को प्रिय है। कमल और मालती का फूल छोड़कर तुलसी का पत्ता ग्रहण करें और उसके द्वारा भक्ति पूर्वक माधव की पूजा करें। ये ऐसा कह रहे देखिए। क्या कह रहे हैं? भगवान विष्णु के लिए कह रहे हैं कि कैसा लिखा है? कमल और मालती का पत्ता छोड़िए, उसका फूल छोड़िए, उसकी ज़रूरत नहीं है। तुलसी से पूजा कीजिए भगवान की भगवान की। कितना इंपॉर्टेंट बात है ना, ऐसा खुल के बोल रहे ऐसा करके। उसके पुण्य फल का पूरा पूरा वर्णन करने में शेष भी असमर्थ है। मतलब मतलब वो कितना पुण्य होता है जो लिखवाए है ना, वो बहुत कम है। क्या पुण्य होगा, क्या फल होगा, उसे गिनती कोई भी नहीं कर सकता। अगर तुलसी से भगवान की सेवा करते हैं तो आप हुँ? कहते हैं जो बिना स्नान किए देवकार या प्रीतिकार के लिए तुलसी का पत्ता तोड़ता है, उसका सारा फल निष्फल हो जाता है। ये ध्यान रखने योग्य बात है।
क्या प्रभु जी?
क्या है? हम्म? बिना स्नान किए, बिना पवित्र हुए, है ना, तुलसी का पत्ता कभी मत तोड़िए।
तो
समझे आपने ना?
हम्म।
मतलब इतना महत्व बताया ना, आप कुछ निषेध ही बता रहे हैं। बिना स्नान किए, है ना, और तुलसी का पत्ता नहीं तोड़ना चाहिए, नहीं तो उसका काम निष्फल हो जाता।
हम तो वही करते हैं प्रभु जी, दूध लाने जाते हैं तो उधर से तोड़ के लेके आ जाते हैं।
क्या क्या?
मेरा तो वही रूटीन रहता है।
हाँ, तो इसलिए इसलिए तो आप Padma Puran आप पढ़ रहे हैं अब ना।
जी।
तुलसी ने कहा कि ऐसा गलत काम करता है, इसका बुद्धि दी है थोड़ी सी, तो कहा कि चलो Padma Puran इसको सुनाया जा सकते इसको। ऐसे बहुत सारे लोग हैं, चलते चलते रहते हैं, तुलसी तोड़ते हैं खा लेते हैं करके, है ना। ऐसा लिखा नहीं इसमें, है ना। तुलसी का कब सेवन करना चाहिए? तो भगवान विष्णु पर चढ़ाकर सेवन करना चाहिए।
तथा पंचगव्य पान करने शुद्ध होता है। जैसे हरे हरे बहुतेरे रोगों का तत्काल हर लेती है, उसी प्रकार तुलसी दरिद्रता और दुख भोग आदि संबंध रखने वाले अधिक से अधिक पापों को शीघ्र दूर कर देती है। तुलसी काले रंग के पत्ती वाली हो या हरे रंग की, उसके द्वारा श्री मधुन की मधुसूदन की पूजा करने से प्रत्येक मनुष्य विशेषता भगवान का भक्त नर नारायण हो जाता है। नर से नारायण हो जाता है, बहुत भगवान को प्रिय बन जाता है। काले रंग की तुलसी हो हरे रंग की तुलसी हो।
बहुत वैरायटीज होती है ना प्रभु इसमें तो।
हाँ हाँ करेक्ट। जो पूरे, हाँ बोलिए।
बेसल लीफ बेसल लीफ अलग होता है ना वो।
हम्म हम्म। जो पूरे बैसाख भर, बैसाख महीने में तीनों संध्याओं के समय तुलसी दल से मधुहंता श्री हरि का पूजन करता है, उसका पुनः इस संसार में जन्म नहीं होता। बैसाख महीने में तीनों संध्या में तुलसी से भगवान की पूजा करनी चाहिए, यानी सुबह, दोपहर और शाम भगवान को तुलसी अर्पित करनी चाहिए। फूल और पत्तों के नाम मिलने पर अन्न आदि के द्वारा धान, गेहूं, चावल अथवा जौ के द्वारा भी श्री हरि का पूजन कर सकते हैं मतलब। हम्म? तो यहाँ पे वो बैसाख महीने के जो पूजा होती है उसके बारे में जो लिखा है उसमें बता रहा तो मैंने उसमें से आपको तुलसी की जो महिमा है मैंने उन्हें बताया आपको। मैंने बताया, मैंने क्या क्या बताया, मैं बताइए।
एक तो वैशाख के महीने में तीनों संध्याओं में तुलसी से भगवान की पूजा करनी चाहिए।
हाँ हाँ और
फिर काली तुलसी हो, हरी तुलसी हो, कोई भी हो, उससे पूजा करने से नर को नारायण, नर नारायण बन सकता है।
हम्म हम्म और
दुख दरिद्रता
और बिना स्नान के नहीं करना चाहिए।
बिन, बिना स्नान किए तुलसी को पत्ता तोड़ना नहीं चाहिए।
हाँ करेक्ट, ये ध्यान
पूरे फल निष्फल निष्फल हो जाते हैं।
जो नहीं करना चाहिए वो पर ध्यान होना चाहिए पहले, है ना। और बताइए।
दुख और दरिद्रता सारे सार, सहित सारे दुखों का नाश हो जाता है तुलसी की पूजा करने से।
हाँ और बताइए और क्या है।
और युधिष्ठिर महाराज कहते हैं जितने भी पत्तियां है उसमें से तुलसी तुलसी का की पत्तियां सबसे श्रेष्ठ है, उनसे पूजा कर उनसे पूजा करनी चाहिए, कमल की पत्ती या कमल या फिर किसी और के की अपेक्षा।
दोनों हाथ ऐसे करो, नहीं वैसे दोनों।
हाँ हाँ। और सुनिए बात मैं मजा सुन मजा सुनकर ना मुझे तो बहुत मजा आ रहा है मुझे। हम्म?
कहते हैं, शिव जी कहते हैं कि जिसे सुनकर मनुष्य जन्म से लेकर मृत्यु पर किए हुए पाप पर छुटकारा पा सकता है है ना? वो क्या है? तुलसी का महात्म्य। तुलसी का पत्ता, फूल, फल, मूल, शाखा, छाल, तना और मिट्टी आदि सभी पावन है। देखा? क्या क्या पावन है? तुलसी से संबंधित हर चीज़ पावन है। जिस मिट्टी में तुलसी को बोया गया है, वहाँ की मिट्टी भी पावन कहलाती है। कहते हैं, जिसका मृत शरीर, जिसका मृत शरीर तुलसी काष्ठ की आग से जलाया जाता है, वे विष्णु लोक में जाते हैं। क्या बात कही बताइए। यानी हमें चाहिए कि अपने परिवार वालों को समझा दें कि जब हमारी मृत्यु हो तो जिस लकड़ी में हमको जलाया जाए, वहाँ क्या करें? तुलसी के कुछ डंडी उसमें डाल दे उसमें मतलब। समझा ना? ये देनी है, ट्रेनिंग देनी है कि जब हमारे मृत्यु तो क्या करना है, हमारे चिता पे क्या करें लोग, तुलसी के डाल दे उस पे, है ना?
तुलसी की लकड़ी डाल
बहुत ध्यान से सुनिए।
एक तुलसी का पत्ता तो देते ही है ना मुँह में जब।
तुलसी का पत्ता मुँह में नहीं, जिस लकड़ी में है ना वहाँ डालनी, जलनी चाहिए मतलब।
हाँ वो तो है ही, लेकिन फिर जब भी जब शरीर छूटता है तो
हाँ, लेकिन शरीर छूट जाए, पत्ता ना भी दे पाए तो जो लकड़ी जलाते हैं वहाँ तुलसी डाल दे मतलब, है ना, लकड़ी।
जी जी जी।
हम्म। और कहते हैं वो विष्णु लोक में जाता है। मृत पुरुष यदि अगम्य अगम यदि महान पापों से ग्रस्त हो तो भी तुलसी काष्ठ की अग्नि से देह का दाह करने, दाह संस्कार होने पर वह शुद्ध हो जाता है। कितना भी पापी क्यों ना हो, लेकिन तुलसी काष्ठ की अग्नि में दाह करने से सारे पापों से व्यक्ति छूट जाता है। कितनी अच्छी बात है ना। तो ये ध्यान रखिएगा, है? आपके घर में किसकी मृत्यु होती है, कुछ होता है तो तुलसी का काष्ठ जरूर जलाना चाहिए। है? जिसकी मृत्यु के समय श्री कीर्तन और स्मरण हो तब तुलसी की लकड़ी से उसका शरीर का दाह किया जाए, उसका पुनर्जन्म नहीं होता। मतलब अगर वहां कीर्तन वर्तन कीर्तन किया गया, स्मरण किया गया और उसके जब शरीर का दाह किया गया, उसमें तुलसी की लकड़ी डाली गई, उसका पुनर्जन्म नहीं होता। यदि दाह संस्कार के समय अन्य लकड़ियों के भीतर एक भी तुलसी के काष्ठ हो तो करोड़ों पापों से मुक्त युक्त होने पर भी मनुष्य की मुक्ति हो जाती है। एक तुलसी का काष्ठ, समझ रहे ना, एक काष्ठ, एक छोटी लकड़ी सारे पापों को नष्ट कर देती है। तुलसी की लकड़ी से मिश्रित होने पर सभी काष्ठ पवित्र हो जाते हैं। तुलसी काष्ठ की अग्नि से मृत मनुष्य का दाह होता है, देखकर विष्णु दूत ही आकर उसके वैकुंठ ले जाते हैं। वाह, जब वो देखते हैं कि इसका जो शरीर का दाह किससे हो रहा है तो तुलसी के काष्ठ से हो रहा है तो उसको विष्णु दूत आकर ले जाते हैं। यमदूत उसको छूने कभी नहीं आते। वो करोड़ों जन्म पाप से मुक्त हो जाता है और विष्णु को प्राप्त होता है। जो मनुष्य तुलसी काष्ठ की अग्नि में जलाए जाते हैं, उन्हें विमान में बैठाकर वैकुंठ जाते देख देवता उनके ऊपर पुष्पांजलि चढ़ा चढ़ाते हैं। बताइए। देवता लोग उसे फूल चढ़ाते हैं उस पर। हम्म? और वो वैकुंठ जाता है, विमान पे बैठ जाता है। ऐसा, ऐसे पुरुष को देखकर भगवान विष्णु और शिव संतुष्ट होते हैं और श्री जनार्दन उसके सामने जा हाथ पकड़कर उससे अपने धाम ले जाते हैं। वाह। भगवान स्वयं उसके हाथ पकड़ करके अपने धाम लग जाते बताइए जरा।
वीआईपी ट्रीटमेंट
कुछ काम किया चाहे नहीं किया, तुलसी के एक लकड़ी में उसके उसकी अंतिम शरीर जलाई गई थी, बस। वही उसका पुण्य था, बताइए। तो ये सारी जो पुण्य कथा है ना, घर में सबको बता के रखिए, है ना? आजकल तो किसी का भरोसा नहीं है, लोग खड़े खड़े चले जा रहे लोग, है ना? तो घर के सब लोग बता के रखिए कि कभी ऐसा होता है तो तुलसी का लकड़ी ज़रूर डाल दे मतलब कुछ करे चाहे ना करे। आजकल तो वो होता है ना, इसमें जलाते हैं, मशीन में जाते हैं, मशीन जाता है ना, ऑटोमेटिक, तो उसमें तुलसी डाल देना चाहिए, ऐसा कह रहे हैं।
जलाते हैं।
तो भगवान धाम ले जाते हैं। जिस अग्निशाला तथा श्मशान भूमि में घी के साथ तुलसी काश की अग्नि प्रज्वलित होती है, वहाँ जाने से मनुष्य का पातक भस्म हो जाता है। जो ब्राह्मण तुलसी काश की अग्नि हवन करते हैं, उन्हें एक एक सिक्त हम्म, मतलब भाग दाने अथवा एक एक तिल में अग्निहोत्र में यज्ञ का फल मिलता है। जो भगवान के तो तुलसी काश का धूप देता है, वह उसके फल स्वरूप सौ यज्ञ अनुष्ठान तथा सौ गोदान का पुण्य प्राप्त करता है। हमको भगवान के लिए ना जो तुलसी की लकड़ियाँ जाती है ना, सूख जाते सूख जाते, उसको घी में लगा करके भगवान को धूप दिखाना चाहिए। समझे आप लोग क्या करना चाहिए? जो तुलसी की लकड़ियाँ सूख जाती है ना, उनको इकट्ठा करके रहे घर में, जो सूख जाएँगे उसमें घी लगा करके और तब भगवान को से आरती दिखाइए, उसका बहुत बड़ा पुण्य है। हुँ? जो तुलसी की लकड़ी की आँच से भगवान का नैवेद्य तैयार करता है, उसका यन अन्न यदि थोड़ा सा हो तो भगवान केशव का अर्पण किया जाए तो वह मेरू के समान अन्न दान का फल देने वाला होता है।
घर में जब खाना बनता है, खाना बनते समय जो तुलसी की सूखी लकड़ी है उसको थोड़ा जला दीजिए नीचे में। वो जला करके जो खाना बनेगा उससे भगवान को भोग लगाएँगे और उसका दान करेंगे तो भगवान क्या समझते हैं कि मेरू पर्वत जितना अन्न दान किया आपने। ये सब चीज लिख लीजिए बहुत ध्यान से। जो तुलसी के काश की आग से भगवान के लिए दीपक जलाता है उसे दस करोड़ दीप दान का पुण्य प्राप्त होता है। वाह, तुलसी काश से दीप दान करना चाहिए हमको, लकड़ी से। इस लोक में पृथ्वी पर उसके समान वैष्णव दूसरा कोई नहीं दिखाई देता। बताइए, कोई दूसरा वैष्णव है ही नहीं, है ना। यानी जिसने क्लास सुनी वो लोग एक काम करेंगे तो यही आठ दस लोग के अलावा और कोई वैष्णव है ही नहीं, ऐसा ऐसा हो जाएगा नहीं। क्या करना है, तुलसी के काश से भगवान को दीपक दिखाना है। जो भगवान श्री कृष्ण को तुलसी काश का चंदन अर्पण करता है, उनमें श्री विग्रह में उस चंदन की भक्ति को लगाता है, वह सदा श्री हरि के समीप गमन करता है। तुलसी को थोड़ा घसेंगे ना तो थोड़ा सा घसता था तुलसी भी, उसको पानी भिगो करके उसका लेप बनता है, उसको भगवान को लेप लगाना चाहिए, उससे भगवान अति प्रसन्न होते हैं और भगवान के समीप रहता है। जो मनुष्य अपने अंग में तुलसी कीचड़ लगा करके श्री विष्णु पूजन करता है, उसे एक ही दिन में सौ दिनों के पूजन का पुण्य मिलता है। तुलसी का कीचड़, जहाँ तुलसी रोपी जाती है उसका जो कीचड़ है लगा करके अगर आपने शरीर में लगा है और पूजा करते हैं तो एक दिन में सौ दिन के पूजा का फल मिलता है। जो जो पितरों के पिंड में तुलसी दल मिलाकर दान करता है, उसके दिए हुए एक दिन से दिन के पिंड से पितरों को सौ वर्षों तक तृप्ति बनी रहती है। बताइए, सब लोग पितर का दान करते हैं तो पितर को दान करते समय क्या करना चाहिए? तुलसी दल मिलाकर के दान करना चाहिए। तुलसी की जड़ की मिट्टी के द्वारा विशेष रूप से स्नान करना चाहिए। कभी कभी तुलसी के जड़ में जो मिट्टी होती है उसको लगाइए शरीर में और तब स्नान कीजिए। वाह, ऐसा हमने कभी सुना नहीं, कभी हमने कभी। हम्म इससे जब तक वह मिट्टी शरीर में लगी रहती है तब तक स्नान करने वाले पुरुष को तीर्थ स्नान का फल मिलता है। जो तुलसी की नई मंजरी से भगवान की पूजा करता है उसे नाना प्रकार के पुष्प द्वारा किए गए पूजन का फल प्राप्त होता है। जब तक सूर्य चंद्रमा है तब तक वह उसका पुण्य भोगता है। जब तक सूरज चाँद रहेगा तब तक वह पुण्य भोगेगा। हाँ, कितना पुण्य हो गया। जिस घर में तुलसी का वृक्ष का बगीचा है उसके दर्शन और स्पर्श स्पर्श से ब्रह्महत्या आदि सारे पाप नष्ट हो जाते हैं। हुँ?
जिस जिस गाँव, घर अथवा वन में तुलसी का वृक्ष हो वहाँ वहाँ जगदीश्वर विष्णु निवास करते हैं। उस घर में दरिद्रता नहीं रहती, बंधुओं से वियोग नहीं होता। जहाँ तुलसी विराजमान होती है, वहाँ दुख, भय, रोग नहीं ठहरते। तुलसी तो सर्वत्र पवित्र है, किंतु पुण्य क्षेत्र में अधिक पावन मानी गई है। एक विशेष बात लिखी गई यहाँ पे, क्या लिखी गई है कि तुलसी जो है, वैसे तो हर जगह की तुलसी पवित्र ही होती है, लेकिन जो पुण्य क्षेत्र है, जैसे कि तीर्थ स्थान है, अगर वहाँ के तुलसी है तो अधिक पावन मानी गई है। मतलब उनका विशेष महत्व है। समझे आपने? ये बात नोट करने के लिए है। हम्म। मानी गई है, भगवान के समय पृथ्वी तल पर तुलसी को लगाने से ज्यादा सदा विष्णु पद की प्राप्ति होती है। तुलसी द्वारा भक्ति पूर्वक पूजित होने पर भगवान भयंकर उत्पातों, रोग तथा अनेक दुर्निमित्तों का नाश कर डालते हैं। जहां तुलसी के सुगंध लेकर हवा चलती है, वहां के दसों दिशाएं चारों प्रकार के जीव पवित्र हो जाते हैं। कहते हैं मनुष्य जिस गृह में तुलसी के मूल की मिट्टी मौजूद है, वह संपूर्ण देवता और कल्याण में भगवान श्री हरि सर्वदा स्थित रहते हैं। जिस घर में तुलसी की मिट्टी मौजूद है, बताइए, यानी जिस घर में तुलसी का गमला है, वो घर सभी देवताओं का निवास स्थान है। तुलसी की छाया जहां जहां जाती है, वहां वहां पितरों की तृप्ति के लिए तर्पण करना चाहिए। नारद, जहां तुलसी का समुदाय परा हो, वहां किया हुआ पिंडदान आदि पितरों के लिए अक्षय होता है। मतलब जहां तुलसी का वृक्ष हो, वहां का पिंडदान किया जाए तो पितरों के लिए अक्षय हो जाता है। तुलसी के जड़ में ब्रह्मा, दुनिया, तुलसी के जड़ में ब्रह्मा, मध्य भाग में भगवान जनार्दन और मंजरी में श्री रुद्रदेव का निवास है। तुलसी के जड़ में कौन रहते? ब्रह्मा जी रहते हैं। मध्य भाग में जनार्दन रहते हैं और मंजरी में कौन रहते हैं? रुद्रदेव रहते हैं। इसी से वह पावन मानी गई। बताइए, ब्रह्मा, विष्णु, महेश तीनों का स्थान बता दिया गया। विशेषतः शिव मंदिर में यदि तुलसी का वृक्ष लगाया जाए तो उससे जितने बीज तैयार होते हैं उतने ही युगों तक मनुष्य स्वर्ग लोक में निवास करते। बताइए, शिव मंदिर में अगर आपने तुलसी लगा दिया जाकर के एक भी, और उस तुलसी से जितने बीज बनेंगे उतने दिन तक आप स्वर्ग लोक में रहेंगे। बड़ा पुण्य है, क्योंकि शंकर जी को तुलसी बहुत प्रिय है।
तो
जो पावन श्राद्ध के अवसर पर श्रवण मास में तथा संक्रांति के दिन तुलसी का पौधा लगाता है, उसके लिए वो अत्यंत पुण्यदायनी होती है। तो तीन तिथि बताई गई है, पावन श्राद्ध हम्म और श्रवण मास में और संक्रांति के दिन, ये तीन दिन तुलसी का पौधा लगाना चाहिए। तो प्रयास करना चाहिए ये तीन दिन तुलसी का पौधा लगाए हम। तो ये जो सारा महात्म्य है ना, मुझे भी पहली बार मालूम चल रही है। तो ये बहुत अच्छा क्लास हो गया हम लोग का। सारा महात्म्य एक क्लास में रिकॉर्डिंग हो जाएगी, उसको बार बार सुन के लिख के रख लेना है, प्रैक्टिस करना जीवन भर। जो प्रतिदिन तुलसी दल से भगवान पूजा करता है वो दरिद्र हो तो धनवान हो जाता है। तुलसी की मूर्ति संपूर्ण सिद्धियाँ प्रदान करने वाली होती है। वह श्री कृष्ण की कीर्ति प्रदान करती है। जहाँ शालिग्राम की शिला होती है वहाँ श्री हरि का सानिध्य बना रहता है। वहाँ किया हुआ स्नान और ध्यान काशी से सौ गुना अधिक महत्वशाली है। शालिग्राम की पूजा से कुरुक्षेत्र, प्रयाग और नैमिषारण्य अपेक्षा कोटि गुना पुण्य प्राप्त होता है। तो इस प्रकार से अब जो शालिग्राम की शिला की महत्व इसमें आ गई है, मैंने आपसे तुलसी का जो महात्म्य था वो सब मैंने आपको यहाँ से वर्णन बता दिया मैंने। तो मैंने तुलसी का महात्म्य जो है ना, जहां जहां लिखा था वहां वहां से मैं निकाल करके आपको मैंने बता दिया। मैंने थोड़ा सा और बचा है तुलसी का व्रत की विधि में बताया था आपको मैं। कहते हैं कि कहते हैं ये व्रत बहुत पुराना है। नारद जी ने पूछा महादेव जी से कि आप मुझे तुलसी के महात्म्य बताए, आप इसका ना त्रिरात तुलसी का व्रत होता है वो मुझे बताइए कैसे करते हैं, इसमें लिखा है। तो कहते हैं ये व्रत बहुत पुराना है, इसका श्रवण करने से मनुष्य सब पाप से मुक्त हो जाता है। और व्रत करने वाला पुरुष कार्तिक शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि को नियम ग्रहण करते हैं। हम्म? ये आपने कभी सुना है व्रत कभी? क्या तुलसी का व्रत सुना है किसी ने कभी? त्रिरात तुलसी का व्रत है। हम्म? पृथ्वी पर सोना इंद्रियों काबू रखना चाहिए। त्रिरात व्रत करने के उद्देश्य से सौ स्नान से शुद्ध हो, हो मन को संयम में रखते हुए प्रतिदिन रात को नियम पूर्वक तुलसी वन के समीप सोना होता है उसमें। और मध्यान्ह काल में नदी आदि में निर्मल जल में स्नान करके विधि पूर्वक देवताओं और पितरों का तर्पण करना चाहिए। और इस व्रत में लोग क्या करते हैं, लक्ष्मी और श्री विष्णु की सोने की प्रतिमा बना करके पूजा करते हैं और दो वस्त्र तैयार करते हैं, वस्त्र पीत और श्वेत वर्ण के होते हैं। व्रत के आरंभ में विधि पूर्वक नौग्रह शांति कराते हैं, बाद में चारू पकाकर उसके द्वारा श्री विष्णु देवता के प्रीति के लिए हवन करते हैं। द्वादशी के दिन देव देवेश्वर भगवान की यत्न पूजा करते हैं और विधि के अनुसार कलश स्थापन करते हैं। कलश शुद्ध होना चाहिए, टूटा फूटा नहीं होना चाहिए, उसमें पंचरत्न, पंच पल्लव तथा औषधि परी होनी चाहिए। कलश के ऊपर एक पात्र रखें और उसके भीतर लक्ष्मी जी के साथ श्री भगवान विष्णु की प्रतिमा को विराजमान करें और फिर वैदिक और पौराणिक मंत्रों को उच्चारण करते हुए तुलसी वृक्ष के मूल में भगवत प्रतिमा की स्थापना करें। तुलसी की वाटिका को केवल जल से सींचें और इस प्रकार से पूजा करनी चाहिए। तो यहाँ बहुत विस्तार से उस पूजा का व्रत का दिया गया है, बहुत विस्तार से। तो सारा विस्तार हम नहीं पढ़ेंगे। ये ये पूजा करने की विधि बताई गई है। तो ये भी हमने पहली बार सुना हमने कैसे पूजा करते हैं। ठीक है? तो आज की क्लास को हम यहाँ विराम करते हैं और आ, हमें चाहिए कि तुलसी के महात्मा ने पढ़ा हमने। अब तुलसी के महात्मा पढ़ने पर क्या करना चाहिए हमको? उन सा, सारे चीज़ों को हमें आ, करने का प्रयास करना चाहिए हमको है ना? ठीक है ना? चलिए हम लोग आज क्लास में यहीं विराम करते हैं। तो मैंने सोचा कि हम हम लोग ना इसमें बहुत सारी चीज़ों का वर्णन दिया गया है तो इसमें कुछ कुछ चुनकर चीज़ों को पढ़ा पढ़ेंगे हम लोग चुन करके। जैसे कि अभी बहुत सारे एकादशी के महात्म्य हैं भगवत गीता के पहले दूसरे तीसरे सारे अठारह अध्याय के महात्म्य हैं सब कुछ इसमें दिए गए इसमें है ना? भागवतों का महात्म्य है हम सब पढ़ें धीरे करके ठीक है? तो आज की क्लास को यहाँ विराम करते हैं।
प्रभु जी जो लास्ट।